Hello everyone, आप सभी का हमारे चैनल पे स्वागत है बच्चों। तो 50 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम स्टार्ट कर रहे हैं, पूरी बुक के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेटा। तो बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन क्या बोल रहे हैं, निम्नलिखित में से कौन सा अपरिमेय संख्या है, which of the following is an irrational number. तो हमें हमें बताना है कि भाई अपरिमेय संख्या कौन सी है। अगर पहली संख्या को अगर हम देखें तो क्या है बेटा, ए ऑप्शन पे अगर आ जाओगे तो ए ऑप्शन हमारे पास क्या है बच्चों, ए ऑप्शन हमारे पास है एक बट्टे अंडर रूट नौ। ठीक है, एक को मैं लिख सकता हूँ, एक ही है, अंडर रूट नौ का मतलब होता है तीन। ठीक है, तो एक बट्टा तीन, जो भी संख्या, देखो बच्चों कोई भी संख्या अगर पी बट्टे क्यू के रूप में है और जहाँ पर क्यू का मान आपका ज़ीरो नहीं है, ठीक है, और अगर पी और क्यू, पी और क्यू क्या हो, पूर्णांक हो, पी और क्यू पूर्णांक हो, वह अगर एच सी एफ निकाला जाए पी और क्यू का तो क्या होना चाहिए, एक होना चाहिए। जो भी चीज़ इन सभी शर्तों को हाँ करता है ना, वो आपका क्या होता है बेटा, वो संख्या आपकी क्या हो जाती है, परिमेय संख्या। तो ये बच्चों पी बट्टे क्यू के रूप में है, बट्टे में ज़ीरो में भी नहीं है, एक और तीन क्या है, पूर्णांक है, और इनका अगर लॉस एच सी एफ निकालोगे मौसम पर तो एक आएगा, यानी कि ये तो बेटा परिमेय संख्या है। ऐसे ही दूसरे वाले ऑप्शन पे आ जाओगे तो दूसरा वाला ऑप्शन क्या है, अंडर रूट नौ बट्टे तीन है ना, अंडर रूट नौ का मतलब तीन, तीन के बट्टे में तीन, तीन एक कम तीन, ये भी एक परिमेय संख्या है, क्यों एक के बट्टे में एक लिख सकता हूँ। फिर देखो बच्चों क्या है, जो एक है एक परिमेय संख्या, अंडर रूट पाँच क्या होती है, अपरिमेय संख्या। जब परिमेय में हम अपरिमेय से भाग देते हैं ना बेटा, तो क्या हो जाता है, अपरिमेय। तो जो ऑप्शन नंबर तीसरा है हमारा, ठीक है, वो सही हो जाएगा कि एक बट्टे अंडर रूट पाँच एक क्या है, अपरिमेय संख्या। और अगर आप चौथे ऑप्शन पर ध्यान से देखेंगे अंडर रूट चार बट्टे सोलह है ना, तो अंडर रूट चार बट्टे सोलह को मैं लिख सकता हूँ कैसे, चार का वर्गमूल दो, सोलह का वर्गमूल चार, दो एक कम दो, दो दूनी चार, तो ये क्या है, परिमेय संख्या है। हमसे अपरिमेय संख्या पूछा था। ठीक है, आगे है बेटा आंसर, हर एक क्वेश्चन को डिटेल में करेंगे। सेकंड वाले ऑप्शन पे आ जाओ, कह रहे हैं यदि अल्फा बीटा इस बहुपद के शून्यक हों तो इसके मान हमें ज्ञात करने हैं। ठीक है, तो देखो बेटा हमारा जो बहुपद दे रखा है, पहले एक बार लिख लेते हैं। जो बहुपद हमारे पास है वो है x square plus x plus one. ठीक है, चूंकि ए के स्थान पर क्या है, एक्स स्क्वायर का गुणज एक, बी के स्थान पर एक्स का गुणज वो भी एक है, और सी हमारा वो भी एक है। ठीक है, हमें क्या ज्ञात करना है बेटा, हमें ज्ञात करना है एक बट्टे अल्फा प्लस एक बट्टे बीटा। लॉसोपा क्या आ जाएगा इसका, अल्फा गुणा बीटा, तो बीटा एक कम बीटा, अल्फा एक कम अल्फा, तो ऊपर है बेटा अल्फा प्लस बीटा, नीचे है अल्फा गुणा बीटा। इसका मतलब होता है शून्यकों का योगफल और इसका मतलब है शून्यकों का गुणनफल। तो ये चीज़, इसका सूत्र क्या होता है, ऊपर वाले का होता है माइनस के बी बट्टा ए और शून्य गुणनफल का सी बट्टा ए, ए से एक हटा, ऊपर आ गया माइनस के बी, नीचे बचा सी।
बी का मान एक है और सी का मान भी एक है, एक के बट्टे में एक है तो एक ही आएगा, तो आंसर आ जाएगा माइनस के एक। ठीक है, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं। सो आंसर आ जाएगा माइनस के एक, यानी कि जो ऑप्शन नंबर पहला वाला है वो हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। अगले प्रश्न में आ जाते हैं कि निम्नलिखित में से किसका दशमलव प्रशांत अशांत आवृत्ति है। अशांत आवृत्ति आपसे पूछ रहा है, ठीक है। सो ध्यान से देखिए बेटा, अशांत पाँच बट्टे जो बारह संख्या है, देखो हम क्या करेंगे, हर का गुणनखंड करेंगे, हर का गुणनखंड करने पर, ठीक है ना। प्रश्नावली एक दशमलव चार पर आधारित प्रश्न है। हर का गुणनखंड करो बारह, बारह का गुणनखंड करो दो छंग बारह, दो तीन छः, तीन एक कम तीन, तो मैं बारह को लिख सकता हूँ दो है दो बार, तीन है एक बार। यहाँ पर बेटा दो तो है, लेकिन दो के दो और पाँच के अलावा अगर अन्य संख्याएं आ जाती हैं तब क्या होता है, अशांत आवृत्ति होता है। यहाँ दो है लेकिन उसके अलावा अन्य संख्या हैं, अन्य संख्याओं में क्या आता है तीन, मतलब दो और पाँच को छोड़कर अगर कोई भी अन्य संख्या आ जाती है तो अशांत हो जाता है, ठीक है। सिंपल में अगर बताऊँ तो ये ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा। ये बेटा क्या है, अशांत आवृत्ति है, ठीक है। अगर इसका अगर आप देखोगे आठ का करोगे तो आठ को मैं लिख सकता हूँ दो की घात तीन, सिर्फ दो है तो शांत हो। पच्चीस को मैं लिख सकता हूँ पाँच की घात दो, सिर्फ पाँच है तो भी शांत है, और यहाँ पाँच की घात एक है तो ये भी शांत है। बाकी ये क्या है, इसमें सिर्फ दो है और उसके बाद अन्य संख्या है, इस वजह से ये क्या है बेटा, अशांत आवृत्ति है। पाई बट्टे चार कैसे संख्या है, देखो बेटा जो पाई बट्टे में चार, पाई होती है आपकी अपरिमेय और चार आपकी संख्या है बेटा परिमेय। अगर अपरिमेय एक भी बार आ जाता है ना तो अपरिमेय होता है, मतलब अपरिमेय संख्या को परिमेय से भाग दो तो वो अपरिमेय ही रहेगा, ठीक है। अपरिमेय में परिमेय जोड़ो घटाओ गुणा करो भाग करो वो अपरिमेय ही रहेगा, ठीक है। सो अगली संख्या में आ जाती है, इसका सर्वांतर हमसे पूछ रहा है कि क्या होगा, सर्वांतर निकालना है, क्या होता है, डी बराबर होता है द्वितीय पद माइनस के प्रथम पद। द्वितीय पद है हमारा पाँच बट्टे तीन, प्रथम पद है एक बट्टे तीन, दोनों के बट्टे में तीन है, जब बट्टे में सेम रहता है ऊपर वैसे का वैसा रख देते हैं। पाँच में से एक घटाएंगे चार, ठीक है, बट्टे में आ जाएगा तीन। सो जो सर्वांतर होगा वो हो जाएगा चार बट्टे तीन। दिख रहा है कहीं पर? बिल्कुल दिख रहा है, ऑप्शन नंबर आपका बी हो जाएगा। आगे आ जाओ, सभी समबाहु त्रिभुज कैसे होते हैं बच्चों? जो सभी समबाहु त्रिभुज में देखो ये, ये छोटा वाला त्रिभुज समबाहु, ये बड़ा वाला त्रिभुज, ये और बड़ा बना, बड़ा मैंने बना दिया। सभी समबाहु त्रिभुज आपस में क्या होते हैं बच्चों? समरूप होते हैं। समबाहु त्रिभुज जानते हैं ना, जिनके प्रत्येक कोण साठ डिग्री के होते हैं, उन्हें हम समबाहु त्रिभुज कहते हैं। और ये दिखने में एक जैसे होते हैं, बराबर नहीं होते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? इसका आंसर हो जाएगा समरूप होते हैं, ठीक है। ये सभी समबाहु त्रिभुज आपस में समरूप होते हैं।
अगले क्वेश्चन में आ जाइए। कह रहे हैं किसी समबाहु त्रिभुज एबीसी में यदि एडी बीसी पर लंब है तो इनमें से कौन सा सही होगा। समबाहु त्रिभुज पहले ही बोला है उसने, तो पहले एक समबाहु त्रिभुज में बना के दिखाता हूँ, थोड़ा बड़ा बना रहा हूँ। ये मैंने एक त्रिभुज बनाया, समबाहु त्रिभुज। समबाहु त्रिभुज का नाम क्या है बेटा, ए बी सी है, ठीक है। ए डी है बी सी पे लंब, ए डी है बेटा बी सी पे लंब, ये डी है, इस बी सी पे लंब है, ठीक है। अब क्या इनमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा वो आपसे बोल रहा है, ठीक है। Three A B square A B की बात कर रहा है, ये ए बी और फिर ए डी। देखो बच्चों, मैं सिंपल, ये ऐसा क्वेश्चन आपने पहले भी किया होगा। अगर इसकी भुजा आप ए मानोगे, ये भुजा ए है, तो ये जो आपने ए डी डाला है ना बेटा, ये माध्यिका का काम करता है। इस बी सी भुजा को दो समान हिस्सों में बांट देगा, ठीक है। तो ये वाली भुजा का जो मान है यहाँ से लेकर यहाँ तक ए बट्टे दो हो जाता है, और यहाँ से लेकर यहाँ तक भी ए बट्टे दो हो जाता है, ठीक है। तो ए डी, ए डी, अगर ए डी को हम एच मान लें तो बेटा ये क्या है, एक सम, ये एक समकोण त्रिभुज है, क्योंकि नब्बे अंश का कोण बन रहा है और समबाहु है, तो जो ए बी है वो किसके बराबर है, ए सी के बराबर है, और वो आपस में बराबर है, तीनों भुजा आपस में बराबर है, ठीक है। तो मैं करके दिखा रहा हूँ, मैं चाहता तो मैं डायरेक्ट बता सकता था, लेकिन नहीं। त्रिभुज ए डी सी में देखो बेटा कर्ण का वर्ग, कर्ण क्या है हमारा ए सी है, तो ए का जो वर्ग होगा किसके बराबर होगा, ए बट्टे दो के वर्ग प्लस एच स्क्वायर के वर्ग के बराबर। ये ए स्क्वायर, ये प्लस के अंदर क्या हो जाएगा, माइनस का, दो का वर्ग चार हो गया, ऐसा अच्छा, तो यहाँ से आ जाएगा चार ए स्क्वायर माइनस के स्क्वायर बट्टे में चार, लॉस के हल कर दे रहे हैं, यहाँ से आ जाएगा थ्री ए स्क्वायर बट्टे में चार, ठीक है। ये बट्टे का चार उधर जाके गुणे में लग जाएगा, थ्री ए स्क्वायर बराबर फोर एच स्क्वायर। बेटा एच क्या है हमारे पास, आगे हल कर रहे हैं थ्री। देखो बेटा ए के ये सब भुजा हमारा ए के बराबर है, ए स्क्वायर की जगह पे ए भी रख सकता हूँ, और एच क्या है बेटा हमारा ए डी है, तो ये फोर ए डी स्क्वायर हो गया। तो कौन सा ऑप्शन सही दिख रहा है आपको, तो थ्री ए बी स्क्वायर होगा वो फोर ए डी स्क्वायर के बराबर आएगा, ठीक है। Three A B square four A D square के बराबर होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही है, ठीक। अगले प्रश्न में आ जाते हैं। कह रहे हैं यदि समीकरण के मूल वास्तविक और असमान हो तो क्या होगा। तो वास्तविक है और असमान है तो वो जो स्थिति होती है अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन है ना, प्रश्न के अनुसार क्या हो जाएगा, वास्तविक और असमान है, यानी कि जो डी का मान होगा, ठीक है बेटा, जो डी का मान होगा वास्तविक और असमान तब होता है जब डी का मान जीरो से बड़ा हो। और डी का सूत्र क्या है बच्चों, डी का सूत्र होता है बी स्क्वायर माइनस के फोर ए सी, ये चीज़। चूंकि ए का मान क्या है बेटा, एक्स स्क्वायर का गुणज एक, बी क्या है एक्स का गुणज चार, सी क्या है अचर पद यहाँ पे के, ठीक है, मान रखते हैं तो बी का मान है चार, चार का वर्ग, आ, फिर है फोर, फिर है ए, फिर है सी, ठीक है, चार चौको सोलह, यहाँ से आ जाएगा फोर के, ठीक है। तो दोनों तरफ चार के जोड़ेंगे तो चिन्ह उधर हो जाएगा, ये माइनस का फोर के उधर जाएगा प्लस का फोर के हो जाएगा। जब भी माइनस का उधर के जोड़ते हैं ना तो ये चिन्ह बदल जाता है, इधर आ गया ये वाला चिन्ह, ठीक है। दोनों तरफ आप क्या करोगे बच्चों, चार से भाग दे दोगे, इस चार को हटाना, दोनों तरफ चार से भाग देंगे, चार से चार कटा चार चौको सोलह, तो जो चार चौको सोलह होगा, के का मान होगा ना वो चार से छोटा होगा, ये हमें हमारा आंसर मिल जाएगा, ठीक है, फोर लेस देन के, ठीक है, ये वाला चिन्ह ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। आगे आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, कह रहे हैं यदि ए पी और ए क्यू केंद्र ओ वाले किसी वृत्त पर दो स्पर्श रेखा इस प्रकार है कि पी ओ क्यू 110 हो तो पी ए क्यू कितना होगा। शानदार क्वेश्चन है, मैं आपको चित्र बना के दिखाता हूँ। ये आपके पास एक वृत्त है, ये इसका केंद्र है, आपने एक बिंदु बाहर से लिया है। कह रहे हैं A P and A Q, इस बिंदु का नाम, बाहरी वाले बिंदु का नाम क्या है, ए है, ई। देखो मैं स्पर्श बिंदु बना के दिखा रहा हूँ, इस बिंदु का नाम है बेटा ए, स्पर्शिका खींचनी है, ये ए पी और फिर ये है ए क्यू, ठीक है, और केंद्र का नाम है बोला है ओ, ठीक, इससे इसको मिलाओ, मिलाया इससे, इससे इसको मिलाया, ठीक है। हमें बोल रखा है कि P O Q, P O Q, देखो बेटा पी ओ क्यू ये वाला जो एंगल है वो 110 है, ये हमें दे रखा है, ये दे रखा है बेटा कितना 110, ठीक है। और हमें क्या निकालना है, पी ए क्यू, देखो बेटा हमें क्या निकालना है बच्चों, पी ए क्यू, ये वाला एंगल कितना होगा। तो मान लेते हैं कि बेटा ये वाला एंगल कितना एक्स डिग्री है, ये हमें निकालना है। बहुत ही सिंपल है, आपको पता है प्रमेय दो दशमलव एक के अनुसार यहाँ पे जो एंगल बनता है वो 90 का बनता है त्रिज्या और स्पर्श रेखा के बीच में, और यहाँ पे भी 90 अंश का बनता है। अगर आप ध्यानपूर्वक देखेंगे तो ये क्या है, एक चतुर्भुज है, ठीक है, और चतुर्भुज के चारों कोणों का मान कितना हो, 360। चूंकि A plus P plus O plus Q तीन सौ साठ होगा। ठीक है, ए का मान कितना है बच्चों, ए का मान हमारे पास एक्स मान है वो निकालना है, पी का मान नब्बे, ओ का मान एक सौ दस और ये भी है नब्बे, ये तीन सौ साठ, नब्बे नब्बे एक सौ अस्सी और एक सौ दस, तो ये हो जाएगा दो सौ नब्बे। ठीक है, दो सौ नब्बे इधर आके प्लस का इधर आके हो जाएगा दो माइनस का, तो कितना बचेगा सत्तर डिग्री। ठीक है, तो जो ऑप्शन आपका सही होगा वो हो जाएगा सी ऑप्शन, सत्तर डिग्री सही होगा। ठीक है, कहीं पे कोई डाउट हो, दिक्कत हो, वीडियो को एक बार दोबारा देखिएगा। अगले प्रश्न में आ जाते हैं। कह रहे हैं के के किस मान के लिए समीकरण निकाय इतना और इतना का अद्वितीय हल है। अद्वितीय हल के लिए हमसे बात पूछ रहे हैं। सो देखिए बेटा, आपको समीकरण क्या दे रखा है, पहला वाला देखो ये वाला समीकरण है ना, पहला वाला, यहाँ से देखिए ए वन कितना है, एक्स का गुणज के, बी वन कितना है, वाई का गुणज माइनस के वन, और प्लस का टू इधर आके क्या हो जाएगा माइनस का टू, तो सी वन है हमारे पास माइनस का टू। इस तरीके से ए टू पे आ जाऊँ, ए टू हमारा छः है, बी टू कितना है, वाई का गुणज माइनस के दो, और सी टू कितना है, प्लस का तीन इधर आके माइनस का तीन हो जाएगा। ठीक है, प्रश्नानुसार क्या बोला गया है बच्चों, प्रश्नानुसार हमें बोला गया अद्वितीय हल। अद्वितीय हल का मतलब होता है केवल एक हल, उसका कंडीशन होता है ए वन बट्टे ए टू बराबर ना हो बी वन बट्टे बी टू के। ठीक है, मान रखते हैं ए वन बट्टे ए टू, बी वन बट्टे बी टू, माइनस माइनस कटा, गुणा करो दो एक कम दो, दो तीन छः नीचे हो गया, के एक कम के बराबर नहीं तीन एक कम तीन, तो के का मान किसके बराबर नहीं आएगा, तीन के बराबर। ये ऑप्शन आपका सही होगा। ठीक है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी सही है, के का मान तीन नहीं होना चाहिए। अगला प्रश्न है, अगर साइन थीटा का मान इतना है तो कॉस थीटा का मान क्या होगा। बहुत ही आसान क्वेश्चन है। सो देखो कॉस थीटा को हम लिख सकते हैं साइन के पदों में one minus sine square theta under root में। ठीक है, मान रखते हैं साइन थीटा का मान तीन बट्टे चार रख दिया, स्क्वायर है तो स्क्वायर कर दिया, एक तीन का वर्ग नौ, चार का वर्ग सोलह, लॉसअप आ जाएगा सोलह, सोलह एक कम सोलह माइनस के नौ, तो ये आ गया सात बट्टे सोलह, सात का वर्गमूल होता नहीं है और सोलह का वर्गमूल चार होता है, तो आंसर आ जाएगा अंडर रूट सात बट्टे चार। दिख रहा है कहीं अंडर रूट सात बट्टे चार, बिल्कुल ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, ये हमारा सही हो जाएगा। अगले प्रश्न में आ जाओ, क्या द्विघात बहुपद के शून्य ज्ञात करने। शून्य ज्ञात करने के लिए हम जो बहुपद दिया होता है उसको हम जीरो मान लेते हैं।
ठीक है, माइनस का के प्लस का हो गया तो वर्गमूल निकालना पड़ेगा, प्लस माइनस अंडर रूट पंद्रह। ठीक है, ये हमें हमारा आंसर मिल गया। तो यानी कि x का मान एक प्लस के अंडर रूट पंद्रह होगा और दूसरा होगा माइनस के अंडर रूट पंद्रह। ये आपको ऑप्शन में ढूंढना है, दिख रहा है कहीं? ये देखो माइनस के अंडर रूट पंद्रह प्लस के अंडर रूट पंद्रह, ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। कह रहे हैं वृत्त को दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करने वाली रेखा को हम क्या कहते हैं? देखो बच्चों, मैं चित्र बना के दिखाता हूँ। आपके पास ये वृत्त है, दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करके ये रेखा जा रही है, तो इस रेखा को हम क्या कहते हैं बेटा? इस रेखा को हम क्या कहते हैं? स्पर्श रेखा, जीवा, त्रिज्या या फिर इनमें से कोई नहीं। इस रेखा को हम कहते हैं छेदक रेखा। ठीक है, तो छेदक रेखा ऑप्शन में ही नहीं है तो हम क्या बोलेंगे? इनमें से कोई नहीं। ठीक है, छेदक रेखा क्या जाता है? दो बिंदु पर कट करते हुए जाता है। अगला क्वेश्चन है बेटा, हमें क्या बोल रहे हैं? इस बिंदु और इस बिंदु के बीच की दूरी ज्ञात करनी है। ठीक है, हमारे पास बिंदु है बेटा एक चार कोमा तीन, ये बिंदु हुआ, और दूसरा हमारे पास है वन कोमा माइनस के वन। ठीक है, इन दोनों बिंदुओं के बीच की दूरी ज्ञात करनी है। ये मेरा एक्स वन है, ये मेरा वाई वन, ये मेरा एक्स टू, ये मेरा वाई टू। माना ये इसका नाम ए है और इसका नाम बी। हमें ए और बी के बीच की दूरी ज्ञात करनी है। सूत्र क्या होता है? X one minus X two का वर्ग plus Y one minus Y two का वर्ग। ठीक है, एक्स वन का मान हमारे पास कितना है? चार, एक्स टू का मान है एक, वाई वन का मान तीन, वाई टू का मान है माइनस, माइनस माइनस होता है प्लस। ठीक है, ये वाई टू दिख रहा है माइनस के एक, घटाओ तो यहाँ आ जाएगा तीन का वर्ग, ये आ गया चार का वर्ग, तीन का वर्ग नौ, चार का वर्ग सोलह, जोड़ेंगे तो यहाँ अंडर रूट पच्चीस, बाहर आके पाँच मात्रक। ये हमें आंसर मिल जाएगा पाँच मात्रक। अगले प्रश्न में आ जाइए। कह रहे आधार की त्रिज्या सात सेंटीमीटर और तिर्यक ऊंचाई दस सेंटीमीटर वाले लंब वृत्तीय शंकु का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल कितना होगा? ठीक है, अच्छा जी, हमारे पास क्या है बेटा, शंकु की बात हमसे बोल रहे हैं। ठीक है, शंकु बना के मैं आपको दिखाता हूँ। ये हमारा शंकु है, लंब वृत्ति, ठीक है, जिसकी ऊंचाई लंबवत होती है। ये है ऊंचाई एच और यह है त्रिज्या आर। हमें क्वेश्चन में दे रखा है कि जो त्रिज्या है वो सात सेंटीमीटर है और ऊंचाई हमें दिया नहीं है, तिर्यक ऊंचाई हमारे पास, तिर्यक में तिरछी ऊंचाई, तिरछी ऊंचाई कितनी दे रखी है? दस सेंटीमीटर। तो हमें बोल रहे हैं शंकु का वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल, शंकु का क्या निकालना, वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल यानी कि पाई आर एल। ठीक है, पाई का मान जब कुछ नहीं दिया होता ना बेटा, बाईस बट्टे सात रखो, आर का मान सात दे रखा है और एल का मान है दस, सात से सात कटा बाईस एक कम बाईस, पीछे से जीरो, क्षेत्रफल है सेंटीमीटर स्क्वायर दो सौ बीस, ठीक है, दो सौ बीस सेंटीमीटर स्क्वायर।
ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। अगले प्रश्न में आ जाओ, इसका हमें माध्यक ज्ञात करना है। अच्छा जी, तो जब भी ऐसे सिर्फ डाटा दे रखा हूँ, रॉ डाटा, तो उसको अगर माध्यक निकालना है तो पहले आरोही क्रम में लिखना पड़ता है। ठीक है, तो क्या लिखेंगे, आरोही क्रम में लिखने पर, आरोही क्रम में लिखो, सबसे छोटा क्या है बेटा, एक, उसके बाद है दो, उसके बाद फिर दो है, ठीक है, उसके बाद कितना है, तीन है, उसके बाद पाँच है और उसके बाद छः है। कितने पद हैं, एक दो तीन चार पाँच छः। ठीक है, तो बेसिकली क्या, जब भी छः सम यानी कि एन हमारे पास छः है, यानी कि ये सम है। ठीक है, तो बेटा पता है क्या होता है माध्यक, सिंपल सा लॉजिक बताऊं बिना सूत्र की मदद से। आपको क्या करना है, दोनों तरफ बराबर रखने हैं। अब जब सम संख्या होगा ना, तो जब दोनों तरफ बराबर करोगे तो बीच में दो संख्याएं बचेंगी, सम का केस जब भी होगा। विषम में ऐसा नहीं होता है, तो अगर एक संख्या अगर बढ़ा देता है यहाँ पर कोई संख्या तो ये बीच में आ जाता है, इधर तीन इधर तीन, तो ये डायरेक्ट माध्यक हो जाता है अगर विषम होता तो। लेकिन सम के केस में क्या होगा, आपको दो बीच में ज़रूर मिलेंगे। ठीक है, सम है ना, एन बराबर छः बजे इधर दो इधर दो, बीच में दो ज़रूर मिलेंगे। ठीक है, तो जब ऐसे होता है ना तो क्या करते हैं कि जो दो बीच में मिले हैं ना उनको जोड़ो और उसका आधा कर दो, दो और तीन पाँच बट्टे दो काटोगे तो टू पॉइंट फाइव आ जाएगा। देखो टू पॉइंट फाइव ऑप्शन में दिख रहा है कहीं पर, बिल्कुल दिख रहा है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगला बोल रहे हैं आर त्रिज्या वाले अर्धगोले का आयतन क्या होगा। देखो बेटा, अर्धगोले का जो आयतन का सूत्र होता है वो होता है दो बट्टे तीन पाई आर क्यूब। ठीक है, सीधा सीधा सूत्र है। कह रहे निम्नलिखित में से कौन सी किसी घटना की प्रायिकता नहीं हो सकती, कभी भी प्रायिकता माइनस में नहीं होती है, तो देख के पता लग गया ऑप्शन नंबर सी। ये जो बिंदु है किस चतुर्थांश में है, किस पाद में है, ये आपको बोलना है। पाद का मतलब ये नहीं जो पीछे से निकलता है, है ना, चतुर्थांश है यहाँ पर। तो इधर x का मान पॉजिटिव, इधर बेटा x का मान नेगेटिव, इधर y का मान पॉजिटिव, इधर y का मान नेगेटिव, ये आप जानते ही हैं, और ये आपका केंद्र हुआ है ना। तो पॉजिटिव कमा नेगेटिव, इधर y का मान, x का मान पॉजिटिव और y का मान नेगेटिव, किधर आ रहा है, इस वाले चतुर्थांश में आ रहा है। तो ये हमारा होता है प्रथम, ये मेरा होता द्वितीय, ये मेरा होता तृतीय और ये मेरा होता चतुर्थ। अगर मैं चिन्ह की मैं बात करूं तो पहले वाले में प्लस कॉमा प्लस, फिर नेगेटिव कॉमा पॉजिटिव, फिर इसमें होता है नेगेटिव कॉमा नेगेटिव, फिर पॉजिटिव कॉमा नेगेटिव। तो ये जो चार माइनस सात है इसका चिन्ह है पॉजिटिव कॉमा नेगेटिव, यानी कि ऑप्शन चौथा हो जाएगा। किस चतुर्थांश में, चतुर्थ पाद में, फोर्थ क्वाड्रेंट, चतुर्थ चतुर्थांश में। ठीक।
अगला क्वेश्चन हमसे बोल रहा है समांतर श्रेणी का बीसवां पद क्या होगा। कोई बीसवां पद हमें निकालना है, ए ट्वेंटी, तो यानी कि ए प्लस उन्नीस डी फॉर्मूला हो जाएगा। एक कम करके लिखते हैं। समांतर श्रेणी में अगर आ जाएं, चूंकि प्रथम पद क्या है मेरे पास दस, डी निकालना है, द्वितीय पद माइनस के प्रथम पद, द्वितीय पद है सात, प्रथम पद है दस, यानी कि माइनस के तीन। मान रखते हैं यहाँ पर, ए का मान दस, डी का मान है माइनस का तीन, तो उन्नीस तीन सत्तावन घटाएंगे तो आ जाएगा माइनस के सैंतालीस। तो जो बीसवां पद होगा बच्चों वो कितना होगा, माइनस के सैंतालीस। ठीक, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं होगी। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है जो हर साल आ जाता है, दो समरूप त्रिभुजों के माध्यिकाओं का अनुपात इतना है तो इन त्रिभुजों के क्षेत्रफलों का अनुपात कितना होगा। देखो बेटा, दो समरूप बोल दिया ना उसने, अगर दो त्रिभुज आपस में समरूप हैं बेटा, एक त्रिभुज ये है और एक त्रिभुज ये है, ये पहले ही बोला है कि ये समरूप है, तो इनकी माध्यिका भी आपस में, क्योंकि जब दो त्रिभुज समरूप होता है तो उनके संगत भुजा का अनुपात बराबर होता है, तो उनकी माध्यिकाओं का अनुपात भी बराबर होता है। समरूप पहले ही दे रखा है, माध्यिका अनुपात आपको दे रखा है, आपसे क्षेत्रफल का अनुपात बोला है ना, तो क्षेत्रफल का अनुपात क्या हो जाएगा, जो माध्यिका का अनुपात होगा ना उसका वर्ग के बराबर हो जाएगा, प्रमेय छः दशमलव छः। जब दो त्रिभुज आपस में समरूप होते हैं तो उनके क्षेत्रफल का जो अनुपात होता है उनके संगत भुजाओं के वर्ग के बराबर होता है, संगत भुजाओं के अनुपात के वर्ग के बराबर होता है। तो संगत भुजाओं का अनुपात क्या दे रखा है, चार अनुपात नौ, तो चार का वर्ग सोलह, नौ का वर्ग इक्यासी, आंसर आ जाएगा सोलह अनुपात इक्यासी। सिंपल सा क्वेश्चन है, तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा, सोलह अनुपात इक्यासी, ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। कह रहे हैं यदि इस द्विघात समीकरण के मूल समान हो तो सी का मान क्या होगा। देखो बेटा मूल समान है, ठीक है, मूल समान होता है तो डी का मान ना बेटा पर जीरो होता है, और डी का मतलब B square minus four A C का मान जीरो होता है। माइनस का फोर ए सी इधर आके क्या हो जाएगा, प्लस का फोर ए सी, तो फोर ए गुणे में इधर आके बट्टे में आ जाएगा, तो सी का मान क्या होगा बेटा, बी स्क्वायर बट्टे में चार ए, बी स्क्वायर बट्टे में चार ए, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। वृत्त के उस त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल ज्ञात करना है जिसकी त्रिज्या चौदह सेंटीमीटर है और त्रिज्याखंड का जो कोण है वो नब्बे डिग्री है। अच्छा जी, त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल हमें निकालना है, ये हमारे पास चीज़ें हैं। त्रिज्या हमें दे रखी है कितना क्वेश्चन में, हाँ, चौदह सेंटीमीटर, और जो थीटा दे रखा है वो हमें दे रखा है नाइन्टी डिग्री। त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल निकालना है, ठीक है, जिसका सूत्र होता है थीटा बट्टे तीन सौ साठ गुणे pi r square. Simple, theta है नब्बे बट्टे में तीन सौ साठ, पाई का मान क्वेश्चन में नहीं रखा गया, ऑप्शन में देख सकते हैं, और आर का मान है चौदह का स्क्वायर, काटोगे चार बार जाएगा। ठीक है, ऊपर है पाई चौदह गुणे चौदह बट्टे में चार, ठीक है, तो काटोगे, अरे यार, दो दूनी चार, दो सत्ते चौदह, दो सत्ते चौदह, तो सात सत्ते उनचास पाई सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है, तो ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा? बी ऑप्शन पूरा हमारा सही हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। अगला प्रश्न एनसीईआरटी का है, sine two A two sine A के बराबर कब होता है, किस एंगल पे बराबर होता है? आपने बहुत बार किया होगा जीरो डिग्री पर, करके दिखाता हूँ मैं। ए की जगह पे क्या रखो बेटा, यहाँ पर क्या साइन टू ए और इधर है टू साइन ए। जब हम ए का मान क्या ले रहे हैं जीरो डिग्री रखो, यहाँ पर ए के जगह पे जीरो रखना है। ठीक है, तो ये हो जाएगा दो गुणा जीरो जीरो और साइन जीरो का मान होता है जीरो, इस साइन जीरो का मान जीरो जीरो, आगे दोनों तरफ बराबर, किस एंगल पे बराबर है जीरो डिग्री पर। बाकी चेक, बाकी भी चेक करोगे बराबर नहीं आएगा। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि यदि किसी त्रिभुज एबीसी में डीई भुजाओं एबी तथा एसी को इस प्रकार प्रतिच्छेद करती है कि ये चीज़ बराबर हो तो क्या होगा। ठीक है, तो हम देखते हैं बेटा हमारे पास क्या एक त्रिभुज है। ठीक है, मैं आपको बड़ा बना के दिखाता हूँ। त्रिभुज का नाम क्वेश्चन में ऑलरेडी बोला गया है कि ए बी सी है, ये ए है, ये बी है, ये सी है। ठीक है, कह रहे हैं ए बी तथा ए सी को इस प्रकार विभाजित करती है यदि डी ई भुजाओं, डी ई भुजा ए बी को डी पर और यहाँ पर ई पर, ठीक है, इसको मिला दीजिए, इस प्रकार विभाजित करती है कि ए डी बट्टे डी बी बराबर है ए ई बट्टे ई सी। ठीक है, ये प्रमेय छः दशमलव दो चूंकि हमें ऑलरेडी दे रखा है क्या कि जो ए डी है बट्टे डी बी वो बराबर है ए ई बट्टे ई सी, ये मैं नहीं बोल रहा हूँ, क्वेश्चन बोल रहे हैं यहाँ से। तो ये तो तभी बराबर हो सकता है जब ये भुजा इस भुजा के क्या हो, समांतर हो। ये चीज़ तभी संभव है प्रमेय छः दशमलव दो के अनुसार कि जब डी ई समांतर हो बी सी के। ठीक है, यानी कि ऑप्शन नंबर जो आपका बी है वो बिल्कुल सही होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। कह रहे हैं द्विघात बहुपद के मूलों का योगफल बताइए। ठीक है, मूलों का योगफल बोले तो अल्फा प्लस बीटा यानी कि माइनस के बी अपॉन ए सूत्र में।
ए का मान क्या है बेटा, एक्स स्क्वायर गुणज कुछ नहीं तो तीन, यहाँ पर कुछ है तीन है, और बी कितना हमारे पास माइनस के तीन है, एक्स का गुणज, सी कितना है प्लस का एक। सूत्र में रख दीजिए, बी का मान माइनस का तीन, ए का मान है तीन, तीन बट्टा तीन माइनस माइनस प्लस हो जाता तीन एक कम तीन, तो आंसर आ जाएगा एक। क्या आ गया बेटा आंसर एक, ऑप्शन नंबर ए हमारा सही हो जाएगा। कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। अगले प्रश्न में आ जाइए, कह रहे हैं इसका मान क्या होगा। अब ट्रिक से करेंगे इसको, सूत्र से नहीं। साइन स्क्वायर दोनों में लिखा हुआ है ट्वेंटी नाइन और यहाँ पर साइन स्क्वायर सिक्सटी वन। जब भी साइन स्क्वायर साइन स्क्वायर हो, आपको दिख रहा है कि बेटा कि अगर उनतीस और इकसठ को जोड़ेंगे तो कितना आ रहा है नब्बे, यानी कि इसका जो मान होगा वो आएगा बेटा एक। ठीक है, इसका आंसर कितना आएगा एक। ये ट्रिक से मैंने कराया क्योंकि एमसीक्यू है तो ट्रिक से ही करवाना सही रहेगा। ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा इसका आंसर। अगले क्वेश्चन बोल रहे हैं कि इन दोनों को मिलाने वाले रेखाखंड का मध्य बिंदु क्या होगा। बहुत ही आसान सा प्रश्न है। आपके पास एक बिंदु दे रखा है माइनस के सात कोमा चार और दूसरा बिंदु दे रखा है, मान दे दिया नाम उसका बी, जो कि हमें दे रखा है माइनस के तीन कोमा दो। इसको मिलाओ, ये रेखाखंड है, इसके बीच कहीं एक बीचों बीच वाला एक बिंदु पी है जिसके निर्देशांक मैंने मान लिया एक्स कोमा वाई। ठीक है, ये हमें निकालना है। ये दे रखा है एक्स वन, ये है वाई वन, ये एक्स टू, ये है वाई टू। मध्य बिंदु निकालना है एक्स वाई, जिसका सूत्र होता है X one plus X two बट्टे में दो, Y one plus Y two बट्टे में दो। क्या निकाल रहे हैं बच्चों, मध्य बिंदु। ठीक है, सूत्र में आ जाइए। एक्स वन का मान क्या है माइनस के सात, एक्स टू का मान कितना है बेटा माइनस के तीन बट्टे में है दो, वाई वन का मान चार, वाई टू का मान है दो, माइनस सात माइनस तीन माइनस के दस बट्टे दो, चार और दो छः बट्टे दो, काटोगे दो पंजे दस, दो तीन छः, तो उत्तर आ जाएगा माइनस के पाँच कोमा तीन, माइनस के पाँच कोमा तीन। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है बेटा, अगले प्रश्न में आ जाते हैं। हमसे क्या बोला गया है कि अगर ये दो त्रिभुज आपस में समरूप हैं। अच्छा जी, पहले चित्र बना लेते हैं। ठीक है, ये त्रिभुज है, त्रिभुज ए बी सी, ये ए बी सी समरूप है किसके बेटा, डी एफ के, प्रॉपर वे में ए बी सी समरूप है त्रिभुज डी ई एफ के। ठीक है, जब दो त्रिभुज समरूप होते हैं तो संगत कोण बराबर होता है, संगत भुजा का अनुपात बराबर होता है, ये हम जानते हैं। तो देखो बच्चों, हमें क्या दे रखा है, ए कोण दे रखा है सत्तावन, ए सत्तावन है तो डी भी सत्तावन होगा, सीधी सी बात है। फिर दे रखा है हमें ई कोण तिरसठ, ये तिरसठ है तो ये भी तिरसठ होगा, ठीक है। और सी कोण हमें ज्ञात करना है, देखो ये वाला सी कोण हमें ज्ञात करना है, तो सी कोण को मैंने एक्स बोल दिया। अब जानते हैं त्रिभुज के तीनों कोणों का मान कितना होता है, 180। तो अगर हम जोड़ेंगे A plus B plus C तो ये 180 मिलना चाहिए हमें, बिल्कुल। ए का मान है सत्तावन, बी का मान है तिरसठ, सी का मान को हमने एक्स बोला है, ठीक है। तो तिरसठ और एक सौ बीस हो जाएगा, ठीक है। ये प्लस इधर आके क्या हो जाएगा, माइनस के, घटाएंगे तो कितना आ जाएगा, साठ डिग्री। तो कोण सी का जो मान होगा वो कितना आएगा बच्चों, साठ डिग्री आएगा। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगले प्रश्न में आ जाओ, ये आपके एनसीईआरटी का प्रश्न है और इसका उत्तर है दो, ठीक है। इसका उत्तर कितना है, दो। आपको मैं बता देता हूँ बेटा, ये क्वेश्चन नंबर है आपका एक्सरसाइज आठ दशमलव चार, क्वेश्चन नंबर चौथे का तीसरा पार्ट, ठीक है। आपको एंड सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी देखने हैं तो ये सब कुछ मैंने पढ़ा रखा है, लिंक्स मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन पे। इसका आंसर कितना है, दो। इसको साइन को से बदलना है, इसको साइन को से बदल के हल करोगे तो इसका आंसर आ जाएगा दो। एनसीईआरटी का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लगभग हर साल पूछा जाता है। अगले क्वेश्चन में आ जाए, किसी बिंदु की वाई अक्ष दूरी उस बिंदु का क्या कहलाती है? वाई निर्देशांक, एक्स निर्देशांक, वाई एक्सिस, एक्स एक्सिस। अब मैं आपको चित्र बना के समझाता हूँ, शानदार क्वेश्चन है। देखो बेटा, मैं आपको बताता हूँ, ये हमारा एक्स अक्ष है, ठीक है, और ये हमारा वाई अक्ष है, ठीक है, और ये हमारा केंद्र होता है। हमसे बोला किसी, किसी वाई अक्ष, किसी वाई अक्ष से दूरी, देखो वाई अक्ष से दूरी क्या कहलाती है? वाई अक्ष से दूरी हम की बात हम कर रहे हैं, इधर हम जा रहे हैं ना, चाहे जितनी भी दूरी हम जाएं, ये क्या है बेटा, ये दूरी हम किस किस दिशा में जा रहे हैं, एक्स अक्ष, एक्स अक्ष में जा रहे हैं ना, तो ये जो दूरी कहलाती है वाई अक्ष से, वो क्या कहलाती है, एक्स, एक्स निर्देशांक कहलाती है। एक्स की दिशा में जाते हैं, चाहे इधर जाएं चाहे इधर जाएं, ठीक है, तो वो क्या कहलाती है बेटा, एक्स निर्देशांक, ठीक है। अच्छा, दूरी की बात हो रही है ना, दूरी की बात, ठीक है, हाँ, एक्स निर्देशांक की बात होगी, ठीक है, सही है।
अगले प्रश्न में आ जाते हैं, कह रहे हैं बिंदु इतने और इतने को मिलाने वाली रेखाखंड को वाई अक्ष जिस अनुपात में बांटती है वो क्या है। वाई अक्ष किस अनुपात में बांटती है वो आपको बताना। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। सो देखो बेटा, मैं पहले चित्र बनाता हूँ, ठीक है। ये आ, एक बिंदु हमारे पास है माइनस चार कॉमा माइनस के चार और दूसरा बिंदु है वन कॉमा माइनस के टू। यहाँ पर कहीं पर एक बिंदु है, उसका नाम मैंने दे दिया पी। वाई अक्ष के लिए बोला है तो एक्स निर्देशांक जीरो होगा, मैंने उस बिंदु का नाम बोला जीरो कॉमा वाई। वाई अक्ष में बोला है ना तो एक्स निर्देशांक जीरो होगा। किस अनुपात में विभक्त करते वो आपको बताना है। हम बोल देंगे कि भैया एम वन अनुपात एम टू में विभक्त कर दिए, जो कि आपको ज्ञात करना है, ठीक है। सो बच्चों ये हमारा है एक्स वन, ये मेरा है वाई वन, ये मेरा है एक्स टू, ये मेरा है वाई टू, ठीक है ना। ये मेरा क्या है बेटा वाई टू। विभाजन सूत्र लगाएंगे, विभाजन सूत्र से, ठीक है। तो विभाजन सूत्र क्या होता है बेटा, अगर आपको निर्देशांक निकालना है तो हमें वो उस एक्स का मान चाहिए जिसके आंकिक मान मुझे पता हो। किसका पता है, एक्स का पता है। तो एक्स बराबर सूत्र क्या होता है, M one X two plus M two X one बट्टे में M one plus M two, यही होता है। एक्स निर्देशांक जीरो है, एम वन का मान कुछ नहीं पता ही नहीं है, निकालना है। एक्स टू का मान है बेटा एक, एम टू पता नहीं, एक्स वन का मान है माइनस के चार, बट्टे में है M one plus M two. इसके बट्टे में कुछ नहीं तो एक ले लो, तिरछे गुणा करोगे जीरो को इससे गुणा करोगे जीरो, और एक को किसी भी संख्या से गुणा करते वही रह जाता है। तो ये आ गया एम वन माइनस के फोर एम टू, माइनस का फोर एम टू इधर आके प्लस का हो जाएगा, ठीक है। चार उस तरफ देखो बेटा, इस तरफ गुणे में कुछ नहीं तो एक डाल सकते हैं, किसी भी संख्या को हम गुणा एक करके लिख सकता हूँ मैं, ठीक है। यहाँ एम टू बचा, देखो ये जो एम टू गुणे में इधर के बट्टे में आ जाएगा, यहाँ चार बचेगा, और चार के बट्टे में कुछ नहीं तो एक लिख दो। तो बट्टे का मतलब क्या होता है, अनुपात। तो आंसर आ जाएगा चार अनुपात एक। कितना आ जाएगा, चार अनुपात एक। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। एक अनुपात चार भी ऑप्शन में है, ध्यानपूर्वक ऑप्शन पर टिक लगाना, जल्दबाजी में गलती मत करना, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी हमारा हो गया आराम से। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहे हैं, टेन ए का व्युत्क्रम क्या होता है। तो टेन का जो व्युत्क्रम होता है वो होता है कॉट, ठीक है। टेन का व्युत्क्रम क्या होता है, कॉट, सीधे सीधा आंसर है इसका। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन केंद्रीय प्रवृत्ति की माप नहीं होती है। तो बेटा माध्य केंद्रीय प्रवृत्ति की माप है, बहुलक भी है, माध्यिका भी है, रेंज नहीं है, ठीक है। रेंज मतलब परिसर नहीं होता है, तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। जो परिसर है वो केंद्रीय प्रवृत्ति की माप नहीं होती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, आधार की त्रिज्या आठ सेंटीमीटर, ऊंचाई दो सेंटीमीटर वाले बेलन को पिघलाकर एक छः सेंटीमीटर ऊंचाई वाला एक शंकु बनाया गया है। शंकु के आधार की त्रिज्या बतानी है। तो बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। हमें क्या बोलना है, आठ सेंटीमीटर ऊंचाई दो सेंटीमीटर बेलन है बेटा, हमारे पास एक बेलन है, ये मैं आपको बेलन बना के दिखा रहा हूँ। बेलन वो है जो आपके किचन में नहीं है, ठीक है, ये है बेलन। आपको इसे पिघला कर एक शंकु बनाना है। तो एक चीज़ से दूसरी चीज़ में हम परिवर्तन कर रहे हैं तो आयतन क्या होता है, बराबर होता है, ये हम जानते हैं। हमें क्या दे रखा है, जो आधार की त्रिज्या है, मान लेते हैं इसकी त्रिज्या को हम आठ से परिवर्तित कर रहे हैं, वो दे रखा है आठ सेंटीमीटर, और ऊंचाई दे रखी है हमें दो सेंटीमीटर बेलन की, यहाँ से लेकर यहाँ तक की जो ऊंचाई दो है और त्रिज्या हमें दे रखे हैं आठ। शंकु बनाया गया है, ऊंचाई जो हमारे पास है उस शंकु की ऊंचाई को हम कैपिटल एस से बोलते हैं, वो हमें दे रखा है कितना, छः सेंटीमीटर, और हमें त्रिज्या ज्ञात, आधार की त्रिज्या में ज्ञात करनी है, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चूंकि जो बेलन का आयतन होगा, ठीक है, वो किसके बराबर होगा, शंकु का आयतन के। सूत्र क्या होता है बच्चों, सूत्र होता है बेलन का आयतन का पाई आर स्क्वायर एच, और शंकु का आयतन का क्या होता है, एक बट्टे तीन पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है। दोनों के प्रेजेंटेशन को हमने अलग अलग दिखाया, दोनों तरफ पाई है तो पाई से पाई कटा, ठीक है, अब बाकी मान रखेंगे हम, तो आर स्मॉल आर हमारे पास था आठ, है ना, तो आठ आठ यहाँ रखेंगे स्क्वायर ना, आठ गुणे आठ, एच हमारे पास दो है, तीन, स्मॉल आर, अच्छा वो तो हमने रख दिया, एच हमारे पास है छः, तो काटो तीन दूनी छः, ठीक है, इधर दो है, इधर से दो कटा, तो यह है आठ गुणा आठ, इधर बचा आर स्क्वायर, तो आठ का जोड़ा बन रहा है, तो आर क्या हो जाएगा आठ, वर्गमूल निकालोगे तो, ठीक है, कितना आ जाएगा आठ सेंटीमीटर। तो जो ऑप्शन है बेटा वो आपका आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी, आठ सेंटीमीटर, ठीक है। अगले प्रश्न में आ जाते हैं, इसका मान आपको बताना है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। बारह देखो दोनों में उभयनिष्ठ है, अंदर क्या बचा कॉसेक स्क्वायर ए माइनस के कॉट स्क्वायर ए। आप एक सर्वसीमा का ऑलरेडी जानते हैं कि cosec square A minus cot square A का मान कितना होता है बच्चों, एक, तो बारह गुणा एक, बारह एक कम बारह, तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा बच्चों, डी, बारह। एक निश्चित घटना की जो प्रायिकता होती है वो एक होती है, एक, और एक अनिश्चित घटना की प्रायिकता शून्य होती है। अगला प्रश्न है, यदि एक मीनार के पाद से 200 मीटर दूर स्थित बिंदु पर मीनार का जो उन्नयन कोण 60 डिग्री है तो मीनार की ऊंचाई क्या होगी। देखो बेटा, ये हमारे पास एक मीनार है, ठीक है, और मीनार के पाद बिंदु से 200 मीटर दूर एक बिंदु हमने ले लिया यहाँ पर, इस बिंदु का नाम मैंने पी दे दिया, जो कि मीनार से कितने मीटर दूरी पर है, 200 मीटर, यहाँ से लेकर यहाँ तक। मीनार की ऊंचाई निकाल लेते हैं, माना मीनार की ऊंचाई एच है, ठीक है। और जो उन्नयन कोण है, उन्नयन कोण कब बनता है? जब नीचे से हम ऊपर देखते हैं, वो हमें कितना दे रखा है? उन्नयन कोण 60 डिग्री दे रखा है। नाम दे दो इसका ए बी, और इस बिंदु का नाम मैंने पी ऑलरेडी दे दिया है। तो बेटा ये एच हमें निकालना है और ये 200 हमें पता है, ठीक है। कोण के सामने वाली भुजा को हम क्या कहते हैं बेटा? लंब कहते हैं। और 90 अंश के सामने वाली भुजा को हम क्या कहते हैं? कर्ण कहते हैं। तो ये बेटा ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगा? आधार, ठीक है। जो ज्ञात करना होता है और जो हमें पता होता है उसके बीच संबंध लगाते हैं। तो लंब बट्टे आधार क्या होता है? टेन थीटा, थीटा हमारे पास 60 डिग्री है, मान रखो। ए बी हमने एच माना है, पी बी हमें दे रखा है 200, और टेन साठ का मान होता है अंडर रूट तीन। दो सौ बट्टे में इधर के गुणे में लग जाएगा दो सौ अंडर रूट तीन, ठीक है। तो ये हमें हमारा आंसर मिल जाएगा, यानी कि दो सौ अंडर रूट तीन होगा किसका मान? मीनार की ऊंचाई, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी दो सौ अंडर रूट तीन मीटर सही हो जाएगा। अगले प्रश्न में आ जाते हैं, कह रहे हैं यदि एक बिंदु P से O केंद्र वाले किसी वृत्त पर P A P B स्पर्श रेखाएं परस्पर 80 डिग्री के कोण पर झुकी हैं तो पी ओ ए का मान क्या होगा? शानदार क्वेश्चन है, चित्र बनाते हैं, पहले आपको समझाते हैं। ये आपके पास एक वृत्त है, ठीक है। आपके वृत्त का जो केंद्र का नाम दे रखा है उसने बोला है कि वो O है, ठीक है। एक बाह्य बिंदु आपको लेना है P और उसमें से दो डालनी है स्पर्श रेखाएं, एक पी ए है, ठीक है, और एक पी बी है, ठीक है। नाम भी दे देते हैं, ये ए है, ये बी है, और ये किस कोण पर झुकी हुई है? परस्पर 80 डिग्री के कोण पर झुकी हुई हैं। तो आपको निकालना है पी ओ ए, ठीक है बेटा। पी देखो पी ओ ए निकालना है, ये वाला कोण निकालना है। तो सबसे पहली बात तो देखो बेटा, हमें क्या करना पड़ेगा, हमें इन दोनों को ज्वाइन करना पड़ेगा बीचों बीच से। अब एक नंबर का क्वेश्चन है, एमसीक्यू वाला क्वेश्चन है, तो उसी तरीके से मैं सॉल्व करूंगा। अगर सॉल्व करके बताता ना हो तो वो अलग बात थी। तो सबसे पहले चीज़ जो हम जानते हैं बेटा, कि हम जानते हैं स्पर त्रिज्या और स्पर्श रेखा के बीच का कोण 90 डिग्री होता है, प्रमेय दशमलव एक के अनुसार यहाँ पे भी 90 होगा। और ये क्या है बच्चों, एक चतुर्भुज है, चतुर्भुज के चारों कोणों का मान कितना होता है? 360। चूंकि जो कोण P है, कोण A है, कोण O है, कोण B है, इन सबका जो योगफल होगा 360 के बराबर होगा। P का मान 80 है, A का मान 90 है, O का मान हमें ज्ञात करना है और B का मान भी 90 है। 360, 80, 90, 90, 180 और ये हो जाएगा 260 प्लस O 360। तो ये प्लस का 260 इधर आके माइनस का हो जाएगा, तो O बराबर हो जाएगा 100 डिग्री।
ठीक है, यहाँ से लेकर यहाँ तक का मान हो जाएगा 100 डिग्री। ठीक है, और हमें ये वाला कोण निकालना है पी ओ ए। तो बच्चों ये जो त्रिभुज है और ये वाला जो त्रिभुज है, है ना, वो आपस में होते हैं सर्वांगसम। चूंकि त्रिभुज पी ओ ए सर्वांगसम है त्रिभुज पी ओ बी के, जब दो त्रिभुज आपस में सर्वांगसम है तो इधर जितना कोण बनेगा ना, इधर भी उतना ही कोण बनेगा। टोटल कोण कितना है, 100 डिग्री है, तो इधर कितना कोण बनेगा, टोटल का आधा। आपको एंगल पी ओ निकालना है जो कि 100 डिग्री का आधा होगा, जो कि होगी 50 डिग्री। ठीक है, तो उत्तर क्या हो जाएगा, 50 डिग्री, ऑप्शन नंबर डी। अगले प्रश्न में आ जाइए, इसका आपको मान ज्ञात करना है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। सो देखो बच्चों 10 9 और यह 10 81, दोनों के 10 10 है और इधर 10 60। अगर आप ध्यानपूर्वक देखें दोनों में जब 10 है, ठीक है बेटा, और 9 और 81 को अगर जोड़ रहे हैं कितना आ रहा है, 90, तो इसका मान होगा 1। ठीक है, और 10 60 का मान कितना होता है, अंडर रूट तीन, तो आंसर आ जाएगा अंडर रूट तीन। ठीक है, आंसर कितना आ जाएगा, अंडर रूट तीन, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है, कह रहे निम्नलिखित में द्विघात बहुपद क्या होगा जिसके शून्यक 5 और माइनस तीन है। शून्यक दे रखा है बेटा, अल्फा 5 दे रखा है, बीटा माइनस के तीन दे रखा है। हमें द्विघात बहुपद निकालना है, द्विघात बहुपद, तो जिसका सूत्र होता है वो होता है x square minus alpha plus beta x plus alpha beta. X square, alpha का मान 5, बीटा का मान माइनस का तीन और अल्फा है 5, बीटा है माइनस तीन। पाँच में तीन घटाओगे दो आ जाएगा, माइनस के two x plus minus minus पाँच तिया पंद्रह, तो ये हमें हमारा आंसर मिलेगा एक्स स्क्वायर माइनस के टू एक्स माइनस के पंद्रह, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगले प्रश्न में आ जाते हैं, कह रहे हैं यदि वृत्त की जीवा की लंबाई वृत्त की त्रिज्या के बराबर हो तो जीवा द्वारा केंद्र पर बनाया गया कोण कितना होगा। बहुत ही सिंपल सा प्रश्न है। देखो बच्चा, ये हमारा वृत्त है, ठीक है, और ये मेरा वृत्त की जो जीवा है, ये जीवा किसके बराबर है, त्रिज्या के बराबर है। ये जो त्रिज्या है ना उसके बराबर है। मतलब अगर देखो बेटा, ये हमारा त्रिज्या है, ये भी त्रिज्या है और ये भी त्रिज्या है, तीनों भुजाओं का मान बराबर है, तो ये त्रिभुज कैसा है, समबाहु। और समबाहु त्रिभुज होने के कारण प्रत्येक कोण कितना होगा, 60 डिग्री का होगा। तो कितना का कोण बनाएगा, 60 डिग्री का कोण बनाएगा। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा।
कह रहे हैं इसका विविक्तिकर क्या होगा। देखो बेटा, विविक्तिकर का जो सूत्र होता है वो होता है बी स्क्वायर माइनस के फोर ए सी, ठीक है। चूंकि ए के स्थान पर हमें बी दे रखा है, बी के स्थान पर हमें ए दे रखा है और सी के स्थान पर सी है, रखते हैं सूत्र, बी के जगह पर ए, ए के जगह पर दे रखा है बी और सी के जगह पर सी है, तो ये हो जाएगा ए स्क्वायर माइनस के four B C, A square minus के फोर बी सी। दो ऑप्शन है, वो दो ऑप्शन बाकी नहीं थे बेटा, तो ये आपका आंसर है, ठीक है। मेन तो आंसर से मतलब है ना। अगला प्रश्न है कि इस समांतर श्रेणी के 24 पदों का योगफल कितना होगा। S twenty four, S N का सूत्र क्या होता है, एन बट्टे दो, two A plus N minus one into D, यही होता है बिल्कुल। एन कितना दे रखा है, चौबीस, चौबीस पदों का योगफल। प्रथम पद कितना है इसका, पाँच, एन चौबीस माइनस के वन, डी कितना, देखो पाँच के बाद आठ है ना, तो आठ में से पाँच घटाओगे तीन, तीन का अंतर है, ठीक है। काटो इसको, दो एक कम दो दूनी, बाहर से आगे बारह, पाँच दूनी दस, और ये आ गया तेईस गुणा तीन, ठीक है। तो देखो गुणा करोगे तीन तीन नौ, तीन दूनी छः, तो बारह गुणा सेवेंटी नाइन, ठीक है ना। तो बारह नंबर एक सौ आठ, ठीक है, तो दस हासिल बचा, बारह सत्ते चौरासी, चौरासी और दस चौरानबे, ठीक है, नौ सौ अड़तालीस, ठीक है बच्चों, ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, यदि थ्री ए बराबर नाइन्टी डिग्री हो तो सेक ए का मान क्या होगा। तो पहले ए निकालना पड़ेगा, सीधी सी बात है, चूँकि थ्री ए हमारे पास नाइन्टी डिग्री है, है ना, तो ए का मान क्या हो जाएगा, नब्बे में तीन गुणा है बट्टे में आ जाएगा, तीन तीन जीरो, तो ए का मान हो गया तीस डिग्री। इसलिए हमें क्या निकालना है, सेक ए, यानी कि सेक तीस का मान। सेक तीस जो होता है बेटा वो होता है एक बट्टे कॉस तीस, अगर मालूम नहीं है तो इस तरीके से भी निकाल सकते हो। और कॉस तीस का जो मान होता है बच्चों वो होता है अंडर रूट तीन बट्टा दो, बट्टे का दो ऊपर आ जाएगा, दो एक कम दो बट्टे में अंडर रूट तीन, तो आंसर आ जाएगा दो बट्टे अंडर रूट तीन, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, दो क्रमिक सम संख्याओं का महत्तम समावर्त्य कितना होता है। दो क्रमिक सम बोले या विषम बोले, आंसर दो होगा। क्रमिक एग्जाम्पल, जैसे दो क्रमिक सम संख्या, मैंने एक, एक ले लिया दो, दूसरा आपका चार है, तो मैं दो को लिख सकता हूँ दो की घात एक, चार को लिख सकता हूँ दो की घात दो। तो एच सी एफ निकालना है, तो जो दोनों में वो देखते हैं, दोनों में दो है, उसकी न्यूनतम घात लेनी है एक, तो कितना आ गया दो।
ठीक है, एग्जाम्पल लेके भी मैंने आपको दिखा दिया। अगले प्रश्न में आ जाओ। सो बेटा ये साइन है, ये भी कॉस है, ठीक है। सो अगर दोनों विपरीत हैं, साइन अड़तालीस और ये कॉस बयालीस, इसका आंसर होगा ज़ीरो। क्यों? क्योंकि अगर, अगर आप, क्योंकि एम सी क्यू है ना, उस पॉइंट ऑफ व्यू से बता रहा हूँ, सॉल्व करके नहीं दिखाना है हमें, फटाफट आंसर निकालना है। अड़तालीस और बयालीस को अगर आप जोड़ोगे तो नब्बे आ रहा है, एक दोनों विपरीत चिन्ह क्या है, ठीक है, यानी कि माइनस में है, तो इसका आंसर क्या होगा, ज़ीरो। तो ऑप्शन नंबर आपका बी सही हो जाएगा। ये ट्रिक के साथ बता रहा हूँ मैं। अगले प्रश्न में आ जाइए। कह रहे ए बी सी के निर्देशांक इतना है तो इसका क्षेत्रफल कितना होगा। अच्छा जी, तो चित्र बना के दिखाइए पहले। ये आपका ए बी सी त्रिभुज है, ये ए है, ये बी है और ये सी है, ठीक है। एक निर्देशांक है बेटो दो कमा तीन, यह है चार कमा पाँच और यह है सात कमा दो। त्रिभुज का क्षेत्रफल सूत्र क्या होता है बच्चों? सूत्र होता है एक बट्टे दो X one Y two minus Y three, X two Y three minus Y one, X three Y one minus के वाई टू, ठीक, ये सूत्र होता है। सो बच्चों ये हमारा है एक्स वन, ये है वाई वन, ये एक्स टू, ये वाई टू, ये एक्स थ्री, ये वाई थ्री, ठीक है। मान रखते हैं एक्स वन का मान है दो, वाई टू का मान है पाँच, वाई थ्री का मान है दो, ध्यानपूर्वक मानों को रखना है। एक्स टू का मान है चार, वाई थ्री का मान है दो, वाई वन का मान है तीन। फिर एक्स थ्री, एक्स थ्री का मान है सात और फिर वाई वन का मान है तीन और वाई टू का मान है पाँच, ठीक है। तो यहाँ से घटाएंगे तो तीन बचेगा, तीन दूनी छः, माइनस एक, चार एक कम चार, यहाँ से बचेगा माइनस दो, सात दूनी चौदह, ठीक है। अट्ठारह आ जाएगा, अट्ठारह में से छः घटाएंगे कितना बचेगा, बारह, माइनस के बारह बट्टे दो, दो छंग बारह, ठीक है। माइनस के छः है लेकिन लिखोगे आप छः वर्ग इकाई, क्योंकि क्षेत्रफल माइनस में लिखना प्लस में ही होता है। आंसर कितना आ जाएगा, छः वर्ग इकाई, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कॉस थीटा, ठीक है, गुणे में कितना है टेन थीटा, इसका मान क्या होगा, ठीक है। तो टेन थीटा को बदल देंगे साइन कॉस में, तो टेन थीटा बराबर होता है साइन बट्टे कॉस, गुणा भाग में कटा कितना आ गया साइन थीटा। तो ऑप्शन नंबर जो आपका पहला वाला है वो सही हो जाएगा।
अगला लास्ट जो प्रश्न है वो क्या है बच्चों, कह रहे यदि दो वृत्त एक दूसरे को अंतःस्पर्श करती हैं तो उभयनिष्ठ स्पर्श रेखाएं कितनी होगी। ठीक है, यहाँ क्वेश्चन देखो बेटा, आपके पास क्या बोल रहे हैं कि दो वृत्त हैं, ये दो वृत्त हैं, एक ये वृत्त होगा और दो दूसरा वृत्त ये होगा, एक दूसरे को स्पर्श करते हुए ऐसे जा रही है। ठीक है, सो देखो बच्चों ये टच कर देंगे ना, अरे यार टच वाला फिगर बनाना चाहिए, ये बन नहीं रहा है। ठीक है, ये टच करती हुई जाएंगी तो कितने बिंदु पर टच करेंगी, दो बिंदुओं पर, एक बिंदु पर, तीन, ये सिर्फ और सिर्फ एक बिंदु पर टच करती हैं और जो रेखा जाएगी ना बेटा वो एक बिंदु से होता हुआ जाता है ऐसे। ठीक है, तो आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी एक। तो आज के इस video में मैंने 50 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने बताए, ऐसे मैंने बहुत सारे वीडियो बना रखे हैं, आप प्ले लिस्ट चेक करिए, वीडियो लिस्ट चेक करिए, डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मैं डाल दूँगा, जाके देख सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करना, एक कमेंट अच्छा सा करना, और आपको किस टाइप की वीडियो चाहिए मुझे ज़रूर बताना। जैसे ही बताओगे अगले दिन आपको मिल जाएगा। ठीक है, thank you so much video देखने के लिए, आपका कीमती समय हमें देने के लिए, अपना प्यार देने के लिए। जय हिंद, अपना ख्याल रखिए और ऐसे ही पढ़ते रहिए, सीखते रहिए। जय हिंद।